आज एक खास इंटरव्यू हम आपके सामने लेके आए हैं, जहां पर हम डिविजनल ऑफिसर और रेलवे एडवाइजरी बोर्ड के मेंबर Raunak Gupta जी से बात करेंगे, जिनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से अब तैयारियां तेज़ी से शुरू हो चुकी हैं महाकुंभ की। तो सर, सबसे पहले Pal Pal News में आपका स्वागत।
बहुत बहुत धन्यवाद। मैंने जैसा कि मुझे अभी पता चला कि आपका Pal Pal News काफ़ी अच्छा आपका यहाँ पे वर्क कर रहा है और आपके शायद आपने बताया कि आपके मिलियंस फॉलोअर्स भी हैं, तो इसके लिए मैं आपको बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। और आज मैं दिल्ली के आगमन में मैं यहाँ था और आपने यहाँ पे आई अपना समय निकाल के मेरा इंटरव्यू लेने के लिए, इसके लिए मैं आपको अपनी ओर से और आपके चैनल को मैं बहुत बधाई देता हूँ और धन्यवाद देता हूँ आपको।
मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि महाकुंभ की तैयारियां चल रही हैं, कैसी तैयारी चल रही है, कितना तैयार है प्रयागराज?
देखिए, कुंभ एक बहुत बड़ा, इस सिर्फ देश का ही नहीं बल्कि पूरे दुनिया का एक बहुत बड़ा एक इवेंट होता है, जिसमें लाखों नहीं बल्कि करोड़ों लोग धर्म से जुड़े हुए संगम महासंगम गंगा जी का दर्शन करने आते हैं, डुबकी लगाने आते हैं और उस छोटे से जगह में लाखों करोड़ों लोग आते हैं और प्रॉपरली स्नान करके चले जाते हैं। तो एक ये चमत्कार की तरह लगता है। और प्रयागराज का जो कुंभ है वो कहा जाता है कि प्रयागराज का माघ मेला भी जो अन्य ज़िलों के जो कुंभ होते हैं उनसे भी बड़ा होता है। तो इस बार तो 2025 का महाकुंभ है, तो बहुत सी तैयारियां, बहुत से प्रोजेक्शंस हो रहे हैं। इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट, मॉडर्नाइजेशन, एक्सपेंशन की ओर प्रयागराज सिटी आगे बढ़ रहा है। प्रयागराज मेला अथॉरिटी, विजय किरण आनंद सर जो हमारे मेला अधिकारी हैं, उनके लीडरशिप में बहुत अच्छे से कार्य हो रहे हैं। पीडीए हमारा, जिसमें हमारे आईएएस अरविंद चौहान जी, उसको जो हमारे वीसी हैं वो पूरा शहर का डेवलपमेंट की ओर आगे बढ़ रहा है। नगर निगम में जो हमारे प्रयागराज के मेयर हैं गणेश केसरवानी जी और नगर आयुक्त, वो प्रयागराज की डेवलपमेंट की ओर अपना काम कर रहे हैं। तो निश्चित तौर पे जो सारे डिपार्टमेंट्स हैं वो आज की डेट में लगा हुआ है कि किस तरह से कुंभ को सुरक्षित कुंभ, सफल कुंभ और भव्य कुंभ उसको हम बना सकें। और जो सबसे इम्पोर्टेंट इशू आता है कुंभ के ऊपर वो होता है सिक्योरिटी का। उसके लिए हमारी प्रयागराज पुलिस कमिश्नरेट बहुत ही अच्छे से कार्य कर रही है और लगातार पुलिस की एडमिनिस्ट्रेशन के साथ, नगर निगम के साथ बैठकें चल रही हैं, स्मार्ट सिटी के जो मेंबर्स हैं उनकी बैठक चल रही है। और प्रयागराज पुलिस कमिश्नरेट का वर्किंग हैंड को और बढ़ाने के लिए एक एक्सटेंडेड फोर्स की तरह हमारी Civil Defence, जो कि सर्वभूत हिते रता की भाव से, निष्काम सेवा की भाव से काम करती है, लगभग 8000 की हमारी वॉलंटियरली की फोर्स है, जिसको हमारे डिप्टी कंट्रोलर Civil Defence और हमारे chief warden officer commanding Shri Anil Kumar Gupta ji, जो 3 बार के महामहिम राष्ट्रपति पदक से सम्मानित हैं, उनके लीडरशिप में हमारी Civil Defence की टीम केवल 2019 ही नहीं बल्कि 2019 का कुंभ, 2013 का कुंभ, 2009 का कुंभ और जितने भी कुंभ इसके पहले आए हुए हैं और हर माघ मेले में हमारा Civil Defence पूरी क्षमता के साथ लगा रहता है प्रॉपर लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए। पुलिस के साथ तालमेल बना के, प्रशासन के साथ तालमेल बना के श्रद्धालुओं की सेवा करने पे हमारा पूरा डिपार्टमेंट हमेशा अग्रसर रहता है। तो बहुत अच्छी तैयारियां हो रही है, Civil Defence की अपनी तैयारियां हो रही हैं, पुलिस की अपनी तैयारियां हो रही हैं, एडमिनिस्ट्रेशन की अपनी तैयारियां हो रही हैं और ये सुनिश्चित किया जा रहा है कि प्रदेश की जो बागडोर जिसके जिनके हाथों में है, तपस्वी हमारे बहुत ही कर्मठ मुख्यमंत्री माननीय श्री योगी आदित्यनाथ जी के निर्देशन में उनका पर्सनल उनका लुक है और डायरेक्शंस है कि इस बार का कुंभ पूरे दुनिया के लिए एक मिसाल बने। उसके लिए सारे लोग, यहाँ तक कि मैं आपको बताना चाहूँगा कि प्रयागराज के जो निवासी हैं, जब डेवलपमेंट होता है और इंफ्रास्ट्रक्चरल मॉडर्नाइजेशन होता है तो बहुत से शहरवासियों को भी बहुत से त्याग करने पड़ते हैं। आज पूरा शहर एकजुट है, सारे लोग एकजुट हैं, सारे लोग हाथ फैला के तैयार खड़े हुए हैं कि किस तरीके से इस बार का कुंभ को सफल बनाया जाए। तो एक बार मतलब मैं ये ज़रूर से विश्वास के साथ मैं आपसे कहता हूँ कि 2019 का जो सफल कुंभ था उससे भी ज़्यादा सफल कुंभ और भव्य कुंभ इस बार 2025 में होगा। उसके लिए तमाम सभी प्रकार के जितनी भी एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज़ हैं और साथ ही साथ शहर के लोग सब एकजुट हैं, एक टीम की तरह से आगे बढ़ रहे हैं।
आज आप दिल्ली में हैं, आपकी कल मुलाकात हुई ओम बिरला जी से, कैसी मुलाकात रही, कैसी क्या-क्या बातें हुई?
देखिए, बहुत बड़ा सौभाग्य होता है कि लोकसभा के स्पीकर श्री ओम बिरला सर से उनके ऑफिस में अपने उनके घर पे उन्होंने आमंत्रण दिया था और ये मेरे लिए भी सौभाग्य की बात है कि अट्ठाईस उनतीस साल की छोटी सी आयु में अगर मुझे उनके साथ बैठने का सौभाग्य मिला तो एक ये दिखाता है कि अगर आप अपने व्यापारिक प्रतिष्ठानों के साथ साथ अगर सामाजिक रूप में अगर आप थोड़ा काम करते हैं, सच्चे भाव से काम करते हैं, सच्ची सेवा से काम करते हैं, तो निश्चित तौर पे उसका कहीं ना कहीं प्रतिफल आपको किसी न किसी रूप में मिलता है। जो कल की जो ये आशीर्वाद मिला, जो कल की ये जो उनके साथ मेरी छोटी सी बैठक हुई, आधा घंटा का उन्होंने टाइम दिया और वृहद स्तर पे उन्होंने जाना कि प्रयागराज शहर के बारे में, प्रयागराज शहर के कुंभ के बारे में, कुंभ के प्रति तैयारियों के बारे में, मैंने उनको Civil Defence के वर्किंग के ऊपर भी मैंने उनको पूरा उनको प्रकाश डाला और साथ ही साथ कई अन्य भी बातें हुई और उनको एक छोटा सा आमंत्रण भी मैंने दे दिया प्रयागराज वासी के प्रतिनिधि के, के रूप में कि आप प्रयागराज के कुंभ में ज़रूर से पधारें और संगम, क्योंकि जहाँ पे गंगा यमुना सरस्वती का जहाँ पे मिलन होता है वहाँ पे कुंभ के समय पे अगर आप डुबकी लगाते हैं तो कहा जाता है कि बहुत बड़ा पुण्य मिलता है और जीवन के जितने भी पाप हैं वो धुल जाते हैं। तो इन विच, इन विचारों पे उनसे बातचीत हुई तथा एक बात और उनसे बड़ा एक अच्छा उनसे एक विषय हुआ कि जैसे आप आप देख रहे हैं कि दो दूसरे बार के वो प्रथम बार पहली बार देश में ऐसा हुआ है, शायद मेरी जानकारी में अगर मैं गलत नहीं हूँ, कि एक स्पीकर रिपीट कर रहे हैं अपने टेन्योरशिप को और इस बार का मानसून सत्र अभी जस्ट हाल में ही ख़त्म हुआ है, तो उसकी भी मैंने उनको बधाई दिया और शुभकामनाएं दिया और इतना सुंदर नया पार्लियामेंट जो बना है उसकी भी मैंने उनको बधाई दिया कि पुराने पार्लियामेंट से होते हुए नए पार्लियामेंट तक के पूरे सफ़र में ओम बिरला सर जो है वो एक साथ में थे कि पुराने पार्लियामेंट में उन्होंने सेशन चलाई, आज नए पार्लियामेंट में उनके ही लीडरशिप में सेशन चल रही है और पूरा देश उनको देख रहा है। बहुत ही हम्बल, बहुत ही डायनामिक पर्सनालिटी है उनकी। तो मैंने उनको अपनी शुभकामनाएं दिया और मैं तो बहुत छोटा हूँ, मैंने ईश्वर से प्रार्थना ही किया कि सर जहाँ भी रहें, जैसे भी रहें, जिस पदों में रहें, हमेशा से उन पदों पे गौरवान्वित करते रहें और आने वाले वक्त में उनको और शीर्ष पद उनको प्रदान हो। तो उसी पे हमारी उनकी एक बहुत ही फॉर्मल इनफॉर्मल एक बैठक हुई, उनसे मीटिंग हुई और बहुत ही अच्छे उनसे विचार हमारे बटे।
एक आखिरी सवाल मेरा यह है कि महाकुंभ में देश ही नहीं पूरी दुनिया से लोग आते हैं और उत्तर प्रदेश प्रयागराज में जो पूरी व्यवस्था है वो मुस्तैद तो रहती है, लेकिन उसके बावजूद भी डर रहता है क्योंकि वहाँ की खुद की आवाम है और सारी चीज़ें हैं। तो आपको क्या लगता है कि कितनी तैयारियाँ उसमें होंगी ताकि कोई ब्रीच ना हो सके सिक्योरिटी में?
देखिए मैडम, मैं बताना चाहूँगा कि देखिए आज हम लोग यहाँ पे अगर बैठे हैं तो हमें ऐसा लगता है कि जहाँ पे पेरिस में ओलंपिक हो रहा है तो वहाँ तो जाने लायक होगा नहीं। हम लोग एक यूजुअली एक एक कॉन्सेप्ट बनाते हैं, जैसे जब राम मंदिर का ओपनिंग हुआ तो वहाँ पे ये हुआ कि भाई कैसे लोग वहाँ पे जाएंगे, कैसे दर्शन होगा। लेकिन जब आप वास्तविकता में जब उस जगहों में जाते हैं तो वहाँ के लोग, वहाँ के प्रशासन, वहाँ का डिपार्टमेंट वो इतना वेल प्रिपेयर्ड होता है कि आपको पता भी नहीं चलता। दूर दूर से कई बार चीज़ें बहुत दिखाई पड़ती है कि बहुत ऐसा वैसा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप 2019 का कुंभ का उदाहरण निकालिए, एक वक्त में जब अमावस्या के नहान पे आप देखिए कि इतना बड़ा भीड़ आई थी, इतनी ज़्यादा भीड़ आई थी कि आप कल्पना भी नहीं कर सकते। पर इलाहाबाद शहर के जो वासी हैं, जो इलाहाबाद शहर के जो सम्मानित लोग हैं, उन्होंने अपने घरों को खोल दिया, अपने गैरेजेस को खोल दिया, अपनी गाड़ियां हटा दिया, वहाँ पे लोग शयन कर रहे थे। और चारों तरफ आप कभी भी कुंभ में आइए, आप माघ मेले में आइए, आप देखिए प्रत्येक स्नान के दिनों में वो पूरे उसमें हर एक मोहल्ले में, हर एक गढ़ में कोई कचौड़ी बांट रहा है, कोई दमालू बांट रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कोई पानी पिला रहा है, कोई मिठाई खिला रहा है, जैसे एक त्योहार की तरह जो है लोग सेवा में जुटे रहते हैं। तो कहीं से किसी को कोई भी दिक्कत नहीं होती है। स्वाभाविक है कि अगर भीड़ आएगी तो हो सकता है कि आपको थोड़ा सा चलना पड़े, हो सकता है कि थोड़ी सी कठिनाई को आपको देखना पड़े कि भाई थोड़ा दूर तक चलना है। लेकिन इस बार मैं बताना चाहूँगा, इस बार एक बहुत ही प्लान्ड, एक प्लान्ड स्ट्रक्चर के रूप में प्रयागराज मेला अथॉरिटी काम कर रहा है और ये सुनिश्चित किया जा रहा है कि किसी भी श्रद्धालु को कोई बहुत ज़्यादा दूर ना चलना पड़े। प्रॉपर कार पार्किंग एक डिफाइंड हो, उसमें लोग आराम से आएँ, आराम से गंगा स्नान करें, कहीं कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, ना हुई थी ना हुई है। तो इस बार ये सुनिश्चित किया जा रहा है। और देखिए, जब जिस शहर के लोग अगर हाथ फैला के खड़े हैं आपका स्वागत करने के लिए, और अगर पुलिस Civil Defence, हम कहते हैं आपका प्रशासन एक लिमिटेड वर्कफोर्स पे है, लेकिन जहां लाखों की संख्या में शहरवासी अगर हाथ फैलाए खड़े हैं आपका स्वागत करने के लिए, लोग अपने घरों का द्वार खोलने के लिए खड़े हैं, आप इशारा कर दीजिए कि आपको हल्की सी भूख लग रही है, वो आपको तीनों दिन का खाना खिलाने के लिए हमारे शहर के वासी इतने दिलदार हैं कि वो तत्पर हैं, तो ऐसी कोई कठिनाई नहीं हो सकती। जब शहर के लोग एकजुट हैं और एक पूरा प्रशासन और पुलिस विभाग, हमारा Civil Defence पूरा जो है वो वेल प्रिपेयर्ड है, तो निश्चित तौर पे आने वाले कुंभ में बहुत ही भव्य होगा। और इस बार का टैगलाइन ही हमारे मुख्यमंत्री जी ने दिया है, भव्य कुंभ, सुरक्षित कुंभ, सफल कुंभ। तो इस इसको धरातल पे निश्चित तौर पे लाया भी जाएगा और ये प्रयास किया जाएगा कि बिना किसी छोटी सी घटना से, कभी देखिए घटना एक ऐसी होती है वो एक्सीडेंट होता है, छोटी मोटी एक्सीडेंट्स को हमेशा इंसान वेल प्रिपेयर्ड हो सकता है, तो हम तो ये सोचेंगे ही नहीं कि भाई ऐसा कुछ हो। हाँ, उसके लिए हमें प्रिपरेशंस करनी है, उसके लिए हमको सेल्फ अवेयर रहना है, वेल प्रिपेयर्ड रहना है, उसके लिए हमारा पूरा डिपार्टमेंट सब काम कर रहा है और निश्चित तौर पे इस बार का कुंभ बहुत ही सफल कुंभ होगा और सुरक्षित कुंभ होगा। ये मैं अपने प्रयागराज वासियों के रूप में, एक Civil Defence के ऑफिसर के रूप में, मैं ये आपके चैनल के माध्यम से पूरे देश को ये एक मैसेज देना चाहता हूँ कि आप कदापि ऐसा मत सोचिए कि वहाँ पे कुंभ में कोई भी ऐसी दिक्कत होगी। सब लोग बिल्कुल तत्पर हैं और इस बार का कुंभ बहुत ही भव्य कुंभ होगा, बहुत ही सफल कुंभ होगा।
हमसे बात करने के लिए बहुत।
बहुत बहुत धन्यवाद मैडम, आपके पूरे चैनल को बहुत सारी शुभकामनाएं। इसी तरीके से आप लोग अच्छा काम करते रहिए। मीडिया एक बहुत ही इम्पोर्टेंट विंग है, चौथा स्तंभ हमारे देश का है। उस चौथे स्तंभ के प्रारूप में आप लोग इसी तरह से काम करते रहिए, ऐसी मेरी शुभकामना भी है और ऐसी हमारी प्रार्थना भी है।